नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नेशन और मैं हूँ आपके साथ चिराग सुखीजा वर्ल्ड कप 2023 में अब बचे हैं सिर्फ लीग स्टेज में तीन मुकाबले ये तीन मुकाबले होंगे दो दिनों में शनिवार सूपर सैटरेडे के दिन खेले जाएंगे दो बड़े मुकाबले सबसे पहला मुकाबला जो है वो खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया और बांगलादेश के बीच और जो दूसरा मुकाबला है वो खेला जाएगा इंगलेंड और पाकिस्तान के बीच रवीबार को इंडिया और लेंट्स के बीच वो लीग स्टेज का आखरी मुकाबला खेला जाएगा इस वीडियो में बात करेंगे उस मैच की जो की खेला जाएगा शनी बार सुभा साड़े दस बजे से ये मुकाबला है पूने के महराश्ट्र क्रिकेट एसोसियेशन स्टेडियम में और ये मुकाबला है ऑस्ट्रेलिया और बांगलादेश के बीच ऑस्ट्रेलिया की टीम क्वालिफाई कर चुकी है बांगलादेश की टीम बाहर हो चुकी है तो ऐसे में सेमी फाइनल की रेस से इस मैच का कोई लेना देना लहीं है लेकिन फिर भी बांगलादेश की टीम कोशिश करेगी कि च कैसी रहने वाली है पूरे की वो आपको बताएंगे मौसम कैसा रहने वाला है कई बारिश की बचा से मैच खराब तो नहीं हो जाएगा इसके लावा है टो एड रिकॉर्ड भी आपको बताएंगे कि आखिर जब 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 ऑस्ट्रेलिया और बांग्यादेश की टीमें आमने इमिडिटी जो है वो एक्तालिस परसेंट के आसपास रहेगी ऐसे में बारिश नहीं आएगी तो क्रिकेट फैंस के लिए अच्छी खबर है पूरा मैच हमें देखने को मिल जाएगा अगर यहाँ पर हम बात करें हैड टो हेड रिकॉर्ड की तो ऑस्ट्रेलिया और बांग क्रिकेट एसोसियेशन स्टेडियम के पिच बल्ले बाजी के लिए काफिया नुकूल मानी जाती है इस मैदान में बल्ले बाजों का बोल बाला होता है इसके साथ ही पिच स्पिन कराने वाले के इंद बाजों को ज्यादा फाइदा देती है यानि स्पिनर्स किसी भी समय गे Maxwell की वो पारी आई थी पिछले मैच में 201, not out, अकेले अपने दम पर अफगानिस्तान के खिलाफ उन्होंने वो मैच जिता दिया था, Australia क्या rest दे सकती है, शायद Maxwell आपको इस मैच में खेलते हुए नजर ना आए, क्योंकि थोड़ी injury concern था और हो सकते है उन्हें rest दे दिया पिछ ऐसी है, जैसे हमने आपको बताई, उसके अलावा हमने बात की weather के बारे में head to head records पर नजर डाली, ये सब जानने के बाद आपको क्या लगता है, Australia या फिर Bangladesh कौन सी टीम ये वाला मुकाबला जीतने वाली है, comment box में जरूर बताईए, अगर आपने अभी तक News Nation को subscribe नही News Nation